हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं neo world tech YouTube channel. दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी खास है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ओएनजीसी की नई वैकेंसी के बारे में। जी हां friends, oil and natural gas corporation limited में नई वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, जो कि सीधी भर्ती का है, बिना परीक्षा के सीधी भर्ती है। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं ओएनजीसी में सिलेक्शन पाना, वो भी बिना परीक्षा के, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आपको बताएंगे इस वैकेंसी की पूरी जानकारी, जैसा कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे और आवेदन कब से कब तक चलेंगे। साथ ही साथ आपको बताएंगे ऑनलाइन फॉर्म भर के, जी हां दोस्तों, आपको बताएंगे आपको ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। काफी सारे आपके जो सवाल और डाउट्स हैं वो सारे क्लियर होने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आप सभी से शिकायत भी रहती है, आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, तो ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरियों की जानकारी के लिए आज ही हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे लाल बटन को दबाएं, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दें। जी हां दोस्तों, आपको बता दें ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और ये रहा ऑनलाइन फॉर्म। आपको बताएंगे इस फॉर्म को भर के स्टेप बाय स्टेप आपको फॉर्म कैसे भरना है, पूरा का पूरा फॉर्म आपको भर के बताएंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। आगे लेकर चलते हैं, आपको बताते हैं इस वैकेंसी की पूरी जानकारी। तो दोस्तों, ओएनजीसी में नई वैकेंसी आ चुकी है, 2021 की ये नई भर्ती होने जा रही है। इस वैकेंसी के लिए यहां पर कोई भी एग्जाम नहीं होने वाली है, बिना परीक्षा के सीधी भर्ती है ओएनजीसी की। जी हां दोस्तों, यहां पर आपकी फॉर्म फीस भी बिल्कुल फ्री है और मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं केवल ऑनलाइन। तो ऑनलाइन ही आपको आवेदन करने होंगे। आवेदन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट जो है 1 जनवरी 2021 से आवेदन करने की। ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है, पूरे भारत के लिए वैकेंसी है। भारत के किसी भी राज्य में आप रहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आपको लेकर चलते हैं सीधा Official Website पर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें दोस्तों, अगर आप 10वीं पास, 12वीं पास, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट हैं या आईटीआई, डिप्लोमा या कोई सी भी क्वालिफिकेशन आपके पास में है, तो आप सभी को बता दें बम्पर भर्तियां आ चुकी है। लगभग 2 लाख बम्पर भर्तियां हैं रेलवे की, एसएससी की, पुलिस की, आर्मी की और भी अदर डिपार्टमेंट में वैकेंसीज आ चुकी है। उन सभी की जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी Official Website पर। तो आज ही गूगल में सर्च करें tips viral buzz dot X Y Z. जैसे ही आप tips viral buzz dot X Y Z को गूगल में सर्च करेंगे, आप सीधा हमारी Official Website पर आ जाएंगे। तो सबसे पहले आपको बता दें ओएमपीएल जो है एक ओएनजीसी का ही ऑर्गेनाइजेशन डिपार्टमेंट है। जी हां दोस्तों, ओएनजीसी मैंगलोर पेट्रोकेमिकल लिमिटेड की तरफ से ये वैकेंसी आ चुकी है। और आपको बता दें कि यहां पर ये जो वैकेंसी है आप सभी के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अगर आप यहां पर अप्रेंटिस का कोर्स करते हैं तो सबसे पहले आप सभी को प्रेफरेंस दी जाएगी। मतलब कि जब भी कोई नई वैकेंसी आएगी, अगर वैकेंसी चल भी रही होगी तो आपको सबसे पहले यहां पर एक परमानेंट जॉब मिल जाएगी। तो यहां पर अगर आप टेक्नीशियन अप्रेंटिस या ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए कोर्स कर लेते हैं, ट्रेनिंग कर लेते हैं, तो दोस्तों यहां पर आप जॉब जो है कंफर्म समझ सकते हैं आपकी। तो ये आप सभी के लिए है गोल्डन अपॉर्चुनिटी।
जी हां दोस्तों, काफी सारी वैकेंसीज आती है अप्रेंटिसशिप के लिए, लेकिन आप सभी कैंडिडेट जो हैं ये सोचते हैं कि ये तो अप्रेंटिसशिप है, यहां पर कोई भी वैकेंसीज नहीं है। लेकिन अप्रेंटिसशिप अगर आप करते हैं तो दोस्तों यहां पर आपको जो है जॉब मिलने की काफी चांसेस होते हैं। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं नई वैकेंसीज के बारे में जो कि अप्रेंटिस की है, ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिस की। वैकेंसी डिटेल्स में आप यहां पर देख सकते हैं केमिकल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स की भी है, मैकेनिकल की भी है, इंस्ट्रूमेंटेशन की भी है और भी अदर वैकेंसीज है जो आप यहां पर आकर के चेकआउट कर सकते हैं। टोटल 25 वैकेंसीज है। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना होगा। ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। यहां पर आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी, ना ही कोई आपका इंटरव्यू होगा, केवल आपके परसेंटेज बेस पे ही आपके यहां पर सिलेक्शन होंगे। अगर जिसके मार्क्स ज्यादा होंगे, परसेंटेज ज्यादा होगी डिप्लोमा या डिग्री के अंदर, तो वो कैंडिडेट जो है यहां पर सबसे पहले सिलेक्शन पाएगा। सैलरी यहां पर आपको स्टाइफंड मिलेगा आठ हजार रुपए डिप्लोमा वाले को और दस हजार रुपए ग्रेजुएट वाले कैंडिडेट्स को मिलेंगे। ठीक है, तो यहां पर एक आपको बेनिफिट भी है कि अगर आप ट्रेनिंग भी कर रहे हैं तो यहां पर साथ ही साथ आपको स्टाइफंड भी मिल रहा है, जिसे आप सैलरी भी बोल सकते हैं। और जॉब लोकेशन जो है ओएनजीसी मैंगलोर पेट्रोकेमिकल लिमिटेड की रहेगी। एज लिमिट जो है एज पर ओएमपीएल के अनुसार रहेगी। एप्लीकेशन फीस सभी कैंडिडेट्स के लिए बिल्कुल फ्री है। अगर आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप फ्री में अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल से भी। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिप्लोमा या फिर अगर आप डिग्री पास हैं इंजीनियरिंग के अंदर तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन इसके दो दिसंबर से शुरू हो चुके हैं, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस इसकी लास्ट डेट है आवेदन करने की। आवेदन करने के लिए आपको दोनों ही लिंक मिल जाएंगे, ग्रेजुएट अप्रेंटिस का यहां पर लिंक है और टेक्नीशियन अप्रेंटिस का लिंक है। आप यहां पर क्लिक करके आप आ जाएंगे ऑनलाइन फॉर्म पर। यहां पर आप देखते हैं ये ऑनलाइन फॉर्म है। यहां पर आपको करना होगा जिस डिसिप्लिन के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो सेलेक्ट करना है। क्वालिफिकेशन क्या है, कौन से सन में आपने क्वालिफाइड किया है, आपकी जो भी डिप्लोमा है या डिग्री है वो आपको यहां पर सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपका जो पर्सनल डिटेल्स है उसमें आपके नाम, आपके पिताजी का नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ और अगर आप शादीशुदा हैं तो वो मेंशन कर सकते हैं, नहीं है तो अनमेरिड सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहां पर आपके सामने काफी सारे ऑप्शन है। मोबाइल नंबर डालना है, यहां पर आपका किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो सेलेक्ट करना है। आधार नंबर मैंडेटरी नहीं है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। जेंडर सेलेक्ट करना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी। उसके बाद नीचे क्वालिफिकेशन देनी होगी आपकी, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है, कौन से ब्रांच से आपने क्वालिफिकेशन क्वालिफाइड किया है डिप्लोमा, ठीक है। और यहां पर आपकी जो भी अकेडमिक क्वालिफिकेशन जैसे कि दसवीं, बारहवीं, वो आप यहां पर मेंशन कर सकते हैं। और कम्युनिकेशन डिटेल्स में आपको आपका एड्रेस डालना होगा। यहां पर आपको स्टेट, आपका पिन कोड, आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा और आपका जो भी एड्रेस है वो फिल करना होगा। आपके डॉक्यूमेंट्स में आपको यहां पर कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। यहां पर उसका फाइल, फाइल का फॉर्मेट भी दे रखा है और साइज भी दे रखा है। यहां पर आपका अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो वो सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। अगर आपके पास डिप्लोमा है तो डिप्लोमा का अपलोड करना होगा सर्टिफिकेट। और उसके बाद में आपकी फोटोग्राफ अपलोड करनी है और सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। उसके बाद चेकबॉक्स को राइट करके सबमिट करने से पहले आप इसे चेक कर लीजिएगा एक बार, ताकि अगर आपकी कोई गलती हो गई है तो वो आप उसे सुधार भी कर सकते हैं। ठीक है, तो सबमिट करने से पहले एक बार इसे क्रॉस चेक कर लीजिएगा। उसके बाद फाइनली आप इसे सबमिट कर सकते हैं। इस प्रकार आपको अप्लाई करना होगा। और ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन। ये जैसा कि आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन जारी हो चुका है ओएनजीसी के द्वारा।
OMPL की वैकेंसी का है। जी हां दोस्तों, यहां पर आपको पूरी वैकेंसी की जानकारी मिल जाएगी। ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए कौन कौन सी डिसिप्लिन है, कितनी वैकेंसीज है, क्वालिफिकेशन क्या है, स्टाइपेंड कितना मिलेगा। वहीं टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए क्या डिसिप्लिन है, क्या कितनी पोस्ट है, क्वालिफिकेशन क्या है, स्टाइपेंड कितना मिलेगा। यहां पर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में और एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट के बारे में पूरी डिटेल्स में यहां पर जानकारी दे रखी है। और यहां पर आपको अप्लाई कैसे करना है फुल डिटेल्स में यहां पर जानकारी दे रखी है। तो अधिक जानकारी के लिए आप इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आए, यहां पर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक्स।